हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम तारेंद्र बेले है और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं Exam Originals की इस देश दुनिया सीरीज में, जहां पर हम लोग हर रोज किसी न किसी नए टॉपिक के ऊपर डिस्कशन करते हैं। आज के डिस्कशन का जो टॉपिक है वो टॉपिक है दोस्तों कि क्या भील प्रदेश बनने वाला है देश का 29वां राज्य। जी हां, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, gujarat और rajasthan की भील ट्राइब, या मैं कहूं कि देश की भील ट्राइब के द्वारा जो है इन क्षेत्रों में एक नए राज्य की मांग की जा रही है। इन नए एक नए राज्य की मांग की जा रही है। इस पूरे के पूरे टॉपिक के ऊपर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। कहा जा रहा है कि चार राज्यों से 49 डिस्ट्रिक्ट्स को मिलाकर 49 डिस्ट्रिक्ट्स को मिलाकर जो है वो एक नए राज्य की मांग की जा रही है, जिसका नाम जो है होने वाला है भील प्रदेश। पूरी तरह से विस्तार में इस पूरे के पूरे टॉपिक को समझेंगे दोस्तों, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की तैयारी कर रहे हैं और मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग में अगर आप 2025 को टारगेट कर रहे हैं ना, तो Exam Originals के पास है मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग को टारगेट करते हुए फाउंडेशन बैच, जिसका नाम है प्रहार फाउंडेशन बैच। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि एक और बैच है Exam Originals के पास आप लोगों के लिए, जिस बैच का नाम है संकल्प मेंटोरशिप बैच। इन किसी भी बैचेस के बारे में किसी भी प्रकार की कोई भी जानकारी अगर आप लोगों को चाहिए तो आप लोगों को सिंपल इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है, बैच का नाम लिखना है और बैच का नाम लिखते ही आप लोगों को सारी की सारी इंफॉर्मेशन जो है वो मेरे द्वारा पर्सनली आप लोगों को समझाई जाएगी सारी की सारी चीज। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि ये पूरे के पूरे बैचेस जो है वो संपदा सराफ मैम रैंक वन के गाइडेंस में ही चल रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले ये सारी की सारी बातें कहां से आई है, तमाम न्यूज चैनल ने इस भील प्रदेश की डिमांड को जो है ना वो कवर किया हुआ है, तो इसके बारे में पूरी तरह से डिस्कशन करेंगे सारी चीजें, इसका ऐतिहासिक बैकग्राउंड क्या है, ये मांग जो है वो कब से चलकर आ रही है, कौन कौन से राज्यों से कितने जिले लिए जाएंगे, इन सारी चीजों के ऊपर डिस्कशन करेंगे। लेकिन एनडीटीवी का एक ये अगर आप आर्टिकल देखोगे ना तो एनडीटीवी के एक आर्टिकल में लिखा हुआ है कि भील प्रदेश की डिमांड फिर से तेज हो चुकी है। चार राज्यों से 49 जिलों को मिलाकर एक नया भील प्रदेश जो है वो बनाया जा रहा है। लेकिन इन सारी की सारी चर्चाओं के बीच में ना एक एक प्लेस जो है वो काफी जो है चर्चाओं में है, उस प्लेस का नाम है मानगढ़। मानगढ़ में रैली हुई। हाल ही में क्या हुआ है, 18 जुलाई को आदिवासियों की महारैली हुई। भील आदिवासियों में भी भील ट्राइब की जो है वो महारैली हुई। कहां पर हुई? मानगढ़ में हुई। और मानगढ़ में जब चार राज्यों के भील जो है वहां एकत्रित हुए तो वहां पर बांसवाड़ा क्षेत्र के सांसद है जिनका नाम है राजकुमार राउत, इन्होंने भील प्रदेश की मांग को जो है वो और तेजी जो है वो प्रदान करी है। सभी के बारे में बैकग्राउंड में हर चीज समझेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों को समझना होगा कि इस भील प्रदेश की मांग कहां पर की जा रही है। तो ये नक्शे पर अगर आप लोग देखोगे तो भारत के इस वाले क्षेत्र में जो है वो भील प्रदेश की मांग जो है वो की जा रही है और कुछ नक्शा जो है वो इस तरीके से दिखाई देगा। पुराने समय से भी भील जो भील ट्राइब है उनका जो भील प्रदेश है उनका नक्शा जो है वो ये लोग जारी कर रहे हैं। मैंने ट्विटर से कुछ नक्शे जो है वो निकाले हुए, तो ये भी आप लोग देख लोगे कुछ इस प्रकार से दिखाई देगा। अगर भारत का 29वां राज्य बनकर आप लोगों के सामने आता है भील प्रदेश, ठीक है, ये सारी की सारी चीजें हैं। क्या भील प्रदेश बनना संभव है, इसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। क्या संविधान इसकी इजाजत देता है कि जाति के आधार पर जो है वो एक नए राज्यों का गठन किया जा सकता है, इसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। लेकिन आगे हम लोगों को सबसे पहले मानगढ़ के बारे में समझना पड़ेगा कि आखिर मानगढ़ धाम जो है वो इतना ज्यादा भीलों के लिए पवित्र क्यों है, मानगढ़ धाम को इतना ये लोग क्यों मानते हैं, मानगढ़ धाम की लोकेशन क्या है और इसी स्थान को क्यों इन लोगों ने चूज किया है कि यहीं से आंदोलन जो है वो स्टार्ट किया जाए। तो आखिर क्यों मानगढ़ धाम से ही भील प्रदेश जो है वो बनाने की मांग उठ रही है, इसके ऊपर डिस्कशन करने से पहले सबसे पहले आप लोगों को समझने होगा कि ये जो व्यक्ति आप लोगों को दिख रहे हैं ये भारत आदिवासी पार्टी के एकमात्र सांसद जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है बांसवाड़ा वाले क्षेत्र से, इनका नाम है राजकुमार राउत। ठीक है, मैंने ये तो आप लोगों को बता दिया कि ये जो है ये भारत आदिवासी पार्टी के एकमात्र सांसद है, लेकिन आप लोगों को ना दोस्तों अभी कमेंट बॉक्स में बताना है कि मध्य प्रदेश की विधानसभा में भी एक विधायक है भारत आदिवासी पार्टी के, उन विधायक का नाम आप लोगों को कमेंट में बताना है, कमेंट में बताना है और साथ ही साथ आप लोगों को बताना है कि वो किस विधानसभा सीट से चयनित होकर मध्य प्रदेश की विधानसभा में पहुंचे हैं। आगे उनका वीडियो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि उन्होंने भी मध्य प्रदेश की विधानसभा में जो है आ, अलग भील प्रदेश की मांग के लिए आवाज उठाई है और उसको लेकर जो है वो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री ने उन्हें जवाब भी दिया। इन सारी चीजों को मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा, लेकिन आप लोगों को अभी जो है वो कमेंट बॉक्स में बताना है कि मध्य प्रदेश की विधानसभा में भारत आदिवासी पार्टी के विधायक कौन है। ठीक है, तो ये है राजकुमार राउत और इन्होंने यहाँ पर जो है वो आदिवासी महारैली को एकत्रित किया। चार राज्यों से जो भील जो भील जनजाति है इन्हें यहाँ पर एकत्रित किया और भील प्रदेश की मांग को जो है वो आगे बढ़ाया हुआ है। ठीक है, तो सबसे पहले जो है ना दोस्तों, सबसे पहले हमें इस मानगढ़, हाँ ये जो मानगढ़ है इसकी लोकेशन अगर आप लोग देखोगे तो इस मानगढ़ की लोकेशन यहाँ पर जो है वो rajasthan है। ये जो बॉर्डर आप लोग देख रहे हो ना, ये जो बॉर्डर है ये rajasthan की बॉर्डर है। यहाँ पर इस तरफ जो बॉर्डर है ये मध्य प्रदेश की बॉर्डर है और यहाँ इस तरफ जो है ना, हाँ ये जो है ये gujarat है। ठीक है, ये गोधरा आप लोग देख रहे होंगे, ये gujarat का गोधरा है। और तो एकदम ये लोकेशन जो मानगढ़ हिल्स है ना, ये मानगढ़ हिल्स की लोकेशन जो है वो rajasthan और gujarat की बॉर्डर पर है।
कहा जाता है कि मानगढ़ हिल्स का 80 परसेंट हिस्सा जो है वो rajasthan के पास है, 20 परसेंट हिस्सा जो है वो gujarat के पास है। तो इस बॉर्डर पर यहाँ पर बैठक बुलाई गई और ये मानगढ़ के बारे में ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि मानगढ़ कहीं ना कहीं मानगढ़ धाम जो है ना वो आदिवासियों के लिए जो है वो कहा जाता है कि 1500 आदिवासियों की शहादत स्थली है। इस मानगढ़ धाम पे 1913 में जो है वो एक मैसेकर हुआ था, जिसे पंजाब में हुए जलियांवाला बाग हत्याकांड के तहत के तरह ही इसे भी जो है वो भीलों का जो जलियांवाला बाग कहा जाता है या आदिवासियों का जलियांवाला बाग कहा जाता है। कहा जाता है कि 1913 में यहाँ पर ना निहत्थे भील आदिवासियों के ऊपर जो है वो अंग्रेज सरकार के द्वारा गोलियां बरसा दी गई थी। उस समय भी ये लोग किसी चीज की डिमांड कर रहे थे तो उस समय पर इनके ऊपर जो है वो गोलियां बरसा दी गई थी। इसी वजह से इस MangarhMassacre को जो है ना वो आदिवासियों का जलियांवाला बाग कहा जाता है और जलियांवाला बाग कहा जाता है। लगभग लगभग 1500 आदिवासियों की यहाँ पर शहादत हुई थी। उस समय से भी ये लोग अपने लिए जो है <clears throat> वो एक नए भील प्रदेश की मांग कर रहे थे। इसी वजह से ये जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट राजकुमार राउत है, या मैं कहूं कि भारत आदिवासी पार्टी या अन्य जितनी भी आदिवासी पार्टी है जो भील प्रदेश की मांग कर रही है, ये इस प्रदेश की मांग के पीछे रीजन ये कहते हैं कि ये मांग आज की नहीं है, ये सौ साल पुरानी है या बहुत ऐतिहासिक मांग है। जब पहले से भी हम अंग्रेजों से भी जो है वो भील प्रदेश की मांग कर रहे थे। क्यों? क्योंकि आ, इनका कहना है कि जब देश का देश में राज्यों का पुनर्गठन हुआ ना, तो हाँ मैं आप लोगों को बताता हूं, यहाँ पर समझना आप लोग। हाँ ये सारी की सारी चीजें मानगढ़ का इतिहास आप लोगों को मैंने आप लोगों को बता ही दिया, सभी लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, सभी लोग जाते हैं यहाँ पर। उन्नीस सौ सत्रह सत्रह नवंबर को ये मैसेकर हुआ था, ये आप लोग याद रख लीजिएगा, ठीक है। सत्रह नवंबर को ये मैसेकर हुआ था, ये आप लोगों को याद रखना है। आगे अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो इसके बारे में मैंने यहाँ पर ट्विटर से एक फोटो भी निकाला हुआ है, इसके बारे में आप लोग सारी इंफॉर्मेशन जो है वो यहाँ से जुटा लेना। लेकिन मैं आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहता हूं कि ये लोग कहते हैं कि भाई ये मांग जो है ना ये पुरानी नहीं है, ये ये मांग जो है वो नई नहीं है, ये मांग जो है वो बहुत पुरानी है। अगर आप लोग देखोगे ना तो ये वाला जो क्षेत्र है ना, इस वाले क्षेत्र में पहले से ही भील जनजाति जो है वो रहते आ रही है। इस क्षेत्र में इनका काफी घनत्व जो है वो ज्यादा है, काफी भारी मात्रा में जो है भील जनजाति यहाँ पर रह रही है, ठीक है। और इस क्षेत्र में रह रही है ना, पहले से यहाँ पर रह रही थी, पहले तो कोई मध्य प्रदेश, rajasthan, gujarat और महाराष्ट्र नहीं थे। तो इन्होंने कहा कि जब राज्यों का पुनर्गठन हुआ और जब राज्यों का पुनर्गठन हुआ ना तो भील जनजाति की परवाह न करते हुए लोगों ने क्या किया, भील जनजाति को अलग-अलग राज्यों में बांट दिया। भील जनजाति को gujarat में, भील जनजाति को rajasthan, भील जनजाति को महाराष्ट्र और तमाम ऐसे जो है वो राज्यों में यहाँ पर, यहाँ के जो यहाँ पर रहने वाली जो भील जनजाति है इनको अलग-अलग राज्यों में बांट दिया गया। और बांट दिए जाने के कारण जो है इन भील जनजाति में फूट पड़ी, या मैं कहूं कि आ, सभी भील जनजाति को एक समान दर्जा नहीं मिल पाया। हो सकता है कि मध्य प्रदेश में भील जनजाति को विशेष आरक्षण है, rajasthan में विशेष आरक्षण है, gujarat में नहीं है, महाराष्ट्र में नहीं है। तो इस तरीके से जो है वो भील जनजाति के साथ भेदभाव किया जा रहा है। शैक्षणिक दृष्टिकोण से ये आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, या राजनीतिक दृष्टिकोण से ये आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, या किसी न किसी प्रकार से जो विकास के मुख्य धारा में ये जुड़ नहीं पा रहे हैं। तो जो ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है जो या, या जो ये भारतीय भारत आदिवासी पार्टी है, या बाप जिसे कहा जाता है, इन आदिवासी पार्टी के द्वारा जो है वो अलग भील प्रदेश की मांग जो है वो की जा रही है, ताकि भील जनजाति के लिए आ, उनके उत्थान के लिए ये लोग काम कर सके, उन्हें मुख्य धारा में जो है वो जोड़ा जा सकता है। मैंने आप लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग में जो एक बताया था कि 49 जिलों की बात करी है, ये 49 जिले में जो है ना वो मध्य प्रदेश के कौन कौन से जिले होने वाले हैं। मध्य प्रदेश का इंदौर, गुना, शिवपुरी, मंदसौर, नीमच, रतलाम, देवास, खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर, बड़वानी और अलीराजपुर जैसे जिले मध्य प्रदेश के होने वाले हैं। ठीक है, rajasthan से बास बांसवाड़ा, डूंगरपुर, बाड़मेर, जालौन, सिरोही, उदयपुर, झालावाड़, राजमंद, राजसमंद, चित्तौड़गढ़, कोटा, बारा और पाली, इन जिलों को जो है वो मिलाया जाएगा। ठीक है, gujarat के अरावली, महिसागर, दाहोद, पंचमहोली, सूरत, बड़ोदरा, तापी, छोटा उदयपुर, नर्मदा नर्मदा और साबरकांठा, बनासकांठा, भरूच और बलसाड़, ये जिले होने वाले हैं। महाराष्ट्र के नासिक, थाने, जलगांव, धुले, पालघर और नंदुरबार जैसे जिलों को मिलाकर जो है वो नया एक नया जिले बनाने की मांग, नया राज्य बना, उनतीसवां मध्य भारत का उनतीसवां राज्य बनाने की मांग जो है वो उठ रही है। देखो ये यही है, ये नक्शा जो है वो भास्कर, दैनिक भास्कर में भी ये पूरी का पूरा आर्टिकल जो है वो छपा हुआ था, ये आप लोगों को देखना है। ठीक है, देश में खनिज संपदा अगर आप लोग देखोगे तो 25% शेयर करते हैं ये लोग, ये, ये वाला क्षेत्र जो है। तो ये जो नक्शा है वो आप लोगों को देखना है सारी की सारी चीजें, और क्या ये संभव है या नहीं। मानगढ़धाम में जुटे हुए हैं 18 जुलाई को, आप लोगों को ये न्यूज भी मैंने आप लोगों को सारी की सारी चीजें बता दी। अब आगे सोचना हम लोगों को है। ठीक है, मैं आप लोगों को बताऊं, ट्विटर हैंडल पर भी जो है वो काफी तरीके से एक्टिव हो रहे हैं। आ, ये rajasthan के एक विधायक है जो भील प्रदेश की टी शर्ट पहनकर जो है वो rajasthan विधानसभा में ये पेश हुए और वहां पर भी मुद्दा गरमाया है। ये है मध्य प्रदेश के एकमात्र बाप भारत आदिवासी पार्टी, या मैं कहूं कि बाप पार्टी के विधायक जिनका नाम है कमलेश डोडियार, और ये सैलाना विधानसभा सीट से विधायक चुनकर आए हुए हैं। ठीक है, तो भारत आदिवासी पार्टी के ये विधायक है, ये काफी चर्चा में भी रहे थे, अपनी स्प्लेंडर प्लस से विधानसभा आए थे। ठीक है, तो ये काफी चर्चा में भी रहे और भील प्रदेश के बारे में ये कह रहे हैं कि भाई ये अटल बिहारी वाजपेयी जी का भी मानना था कि छोटे राज्य जो है वो विकास, छोटे राज्यों के गठन के पक्षधर थे, और अटल बिहारी वाजपेयी का मानना था कि छोटे राज्य जो है वो ज्यादा विकास करते हैं। इसी आधार पर जो ये कहते हैं कि भील प्रदेश बनना जायज है। देखो, इनका एक वीडियो भी है, इन्होंने विधानसभा में आवाज भी उठाई थी।
एक अलग राज्य की मांग पूरे
हाँ, मैं चाहता हूं कि पहले आप जो है ना, पहले आप ये वीडियो अच्छे से सुने। हाँ, एक मिनट,
चुके हैं। तो एक अलग राज्य की मांग पूरे चार राज्यों के लोग कर रहे हैं, मैं अकेला नहीं कर रहा हूँ। और इसको ऊपर थोड़ा चर्चा और मंथन होना चाहिए। 230 माननीय सदस्यों से मेरा अनु-, मेरा अनुरोध है।
जी ने अपनी ओर से पल्लू झाड़ लिया और मेरे को जवाब दिया था सदन में कि लोग संसद नया राज्य बनाती है, ऐसा कह के पल्लू झाड़ दिया था मुख्यमंत्री जी।
ठीक है। तो ये थे कमलेश डोडियार, जो कि सैलाना विधान, विधानसभा सीट से सांसद है, विधायक है, और <clears throat> इन्होंने विधानसभा में, मध्य प्रदेश विधानसभा में भी जो है वो आवाज उठाई है। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग एमपीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और 2026 के लिए अगर आप टारगेट कर रहे हैं तो Exam Originals के पास है आरंभ फाउंडेशन बैच और सारथी मेंटोरशिप बैच। इन बैचेस के बारे में जानकारी अगर आप लोगों को चाहिए तो सिंपल इस नंबर पर व्हाट्सएप करना है। दोस्तों, यहां से आगे ना मैं आप लोगों को एक चीज बताना चाहता हूं कि क्या, क्या यह संभव है कि जाति के आधार पर एक नए राज्य का गठन किया जा सकता है? ठीक है, लोगों का कहना है कि आ, कई लोग जो है वो इस आ, ये कहकर इस बात को नकार दे रहे हैं कि जाति के आधार पर जो है वो राज्य का गठन नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो आ, स, इसका उल्लेख जो है वो संविधान में नहीं है, तो संविधान में तो जो है, लेकिन मैं आप लोगों को ऐतिहासिक बैकग्राउंड अगर आप लोगों को बताऊं तो संविधान में तो ये भी नहीं कहा था कि भाषा के आधार पर राज्यों का गठन किया जाएगा, लेकिन भाषा के आधार पर राज्यों का गठन हुआ है। ठीक है, पहला राज्य आप लोगों को पता है कि आंध्र प्रदेश जो है वो भाषा के आधार पर गठित हुआ था, उसके बाद जो है वो भाषा के आधार पर कई राज्यों का गठन भी किया गया। जाति के आधार पर राज्यों के गठन की बात संविधान में नहीं है, लेकिन अगर मांग पुख्ती होगी तो हो सकता है कि जाति के आधार पर भील प्रदेश का गठन किया जा सकता है। ठीक है, फिर आप लोग कहोगे कि इन लोगों का कहना है कि जाति के आधार पर अगर राज्यों का गठन नहीं किया जा सकता तो पंजाब भी तो पंजाबी के आधार पर पंजाब का गठन किया गया है, मराठियों के आधार पर महाराष्ट्र का गठन किया गया है। ठीक है, तो क्यों भील जनजाति के आधार पर भील प्रदेश का गठन नहीं किया जा सकता? दूसरी बात यह है कि जो भील जनजाति है ये एक जागरूकता फैला रहे हैं कि हम लोग जो है वो हिंदू नहीं है, हम हिंदू से भी, जब हिंदू नहीं थे उससे पहले से भी भील जनजाति एग्जिस्ट कर रही है, तो हमें जो है वो हिंदू में शामिल न करिए, हम अलग है। ये अपने यहाँ की महिलाओं को कह रहे हैं कि आप सिंदूर ना लगाएं, आप मंगलसूत्र ना पहने, क्योंकि ये हिंदू धर्म की मान्यताएं हैं और हमारी ये मान्यताएं नहीं है, तो हमें जो है वो आ, भील ही रहें, हम आदिवासी हैं, हम अलग हैं, हम हिंदुओं में हमें शामिल न करें। इस तरीके के जो भी मैंने पोस्ट देखे थे ट्विटर पर, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को बता दूं। आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि क्या ये संभव है, क्या आप इस बात से समर्थन करते हो कि भील जनजाति को एक अलग राज्य जो है वो दे दिया जाना चाहिए या भील जनजाति के लिए 29वां राज्य बना देना चाहिए। लेकिन बात यह भी है कि अगर भील जनजाति के लिए एक नया राज्य बनाया जाएगा तो और भी ऐसी कम्युनिटी उठेगी और अलग राज्य का की मांग जो है वो करेगी। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजें थी मुझसे जुड़, अगर आप लोग मुझसे जुड़ना चाहते हो तो सिंपल एमपीजी के बाय Tarendra Sir आप लोगों को टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है, इस पर जाइए, आप लोगों को मैं लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को प्रोवाइड करता हूं। तो बस यही था आज के लिए। थैंक यू सो मच मेरे साथ बने रहने के लिए। आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स के माध्यम से आप लोग अपने मैसेज मुझ तक पहुंचाइए ताकि मैं अगले वीडियो में आप लोगों के साथ वो शेयर करूं। तो बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिएगा। फिर से मुलाकात करूंगा Exam Originals के इसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर, लेकिन तब तक के लिए मैं तारेंद्र बेले आप सभी लोगों से विदा लेता हूं। Bye bye.